Hi friends, this Bibhu Dutta from sahootechnoguide. और ये वीडियो में मैं आपको गाइड करूंगा कि आप एक अच्छा soundbar या hometheater को कैसे परचेस करेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let get started. तो अभी मैं आपको बताऊंगा आप कैसे एक अच्छा hometheater या soundbar लेंगे। तो उसके लिए मैं कुछ पॉइंट बनाया हूं, तो ये पॉइंट के ऊपर हम जाएंगे। तो उस हिसाब से अगर आपको परचेस करना है तो पॉइंट के ऊपर आप चेक कर सकते हैं और उसके बाद कोई भी एक soundbar या hometheater आप ले सकते हैं। तो पहला है फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स। तो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स से आप मेजर कर सकते हैं आपका स्पीकर में ऑडियो क्वालिटी कैसा आएगा। जैसे कि ह्यूमन बॉडी जो रहता है उसमें जो ऑडियोबल रेंज रहता है वो रहता है twenty hertz to twenty thousand hertz. तो उससे कम ज़्यादा होता है तो आपको सुनने के लिए दिक्कत होता है। जैसे कि अगर कोई एक sound है थर्टी फाइव हर्ट्ज से नीचे, तो उस जगह में वो sound आपको जस्ट महसूस करवाता है कि कुछ हुआ। जैसे अभी आप एक मूवी देख रहे हैं तो उसमें एक sound है जो कि थर्टी फाइव हर्ट्ज से कम है, तो वो जगह में sound जस्ट आपको महसूस करवाएगा कि कुछ हुआ, बट वो sound जो है आपको सुनने के लिए नहीं मिलता है या आप सुन नहीं पाते हैं। तो वो जगह में जो सबवूफर रहता है सिस्टम में वो हेल्प करता है। जैसे कि कोई कोई सीन आप देखे होंगे मूवी वगैरह में, जस्ट आपको फील करवा देगा कि कुछ आवाज़ आया, बट वो आवाज़ आता है सबवूफर में। तो उस तरह अगर आप कोई भी म्यूजिक सिस्टम लेते हैं, जैसे hometheater हुआ या soundbar हुआ, तो उसमें आप चेक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा रेंज के अंदर sound फ्रीक्वेंसी रहे। जैसे कि मैं आपको स्टार्टिंग बताया twenty hertz to twenty thousand hertz, means इसके बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तो उस हिसाब से जो रेंज रहता है, जैसे कि स्टार्टिंग टू एंड, तो वो रेंज ज़्यादा रहना चाहिए। जितना ज़्यादा वाइड रेंज का आपको फ्रीक्वेंसी मिलता है तो उतना अच्छा क्लैरिटी का sound आपको मिल पाएगा। तो नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं पावर हैंडलिंग। जैसे कि एक स्पीकर का आउटपुट जो रहता है वो वाट में मेजर होता है, तो जो स्पीकर जितना ज़्यादा वाट है वो उतना पावरफुल है। जैसे कि अगर आप कोई भी hometheater लेना चाहते हैं या soundbar लेना चाहते हैं, जितना ज़्यादा वाट का रहेगा उतना वो पावरफुल रहेगा। जैसे हम नॉर्मली बात करते हैं ये कितना वाट का है, तो वहाँ से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो जो स्पीकर या म्यूजिक सिस्टम है वो कितना पावरफुल है। तो जैसे एक आइडल पावर रहता है, जैसे नॉर्मली हम एक पंद्रह बाई पंद्रह या पंद्रह बाई दस का हमारा एक हॉल है, तो उस हिसाब से आप एक सौ बीस वाट से लेकर छह सौ वाट तक का कोई भी म्यूजिक सिस्टम आप ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा पावरफुल लेते हैं तो भी चलेगा, बट अगर आप ज़्यादा पावरफुल लेते हैं तो उतना पैसा भी आपको डालना पड़ेगा। उसके साथ साथ अगर आप ज़्यादा पावर में उसको प्ले करते हैं तो आपका घर में जैसे वाइब्रेशन फील होगा या आपका पड़ोसी आपके खिलाफ कंप्लेन भी कर सकते हैं। तो उस हिसाब से आप पावर चूज कीजिए जो कि आपका रूम के लिए परफेक्ट हो। जैसे नॉर्मली अगर आप ज़्यादा पावर का लेते हैं बट उसको आप अगर छोटा रूम में चलाते हैं तो उसको मैक्सिमम 40 टू 50 परसेंट वॉल्यूम दे के ही प्ले कर सकते हैं। मीन्स आप ज़्यादा पैसा दे रहे हैं एंड उसको कम पावर में प्ले कर रहे हैं, तो उससे अच्छा है कि आप परफेक्ट जो पावर आउटपुट है वो चूज कीजिए, जो कि आपका पैसा भी बचेगा और आपका रूम के लिए वो परफेक्ट रहेगा। एंड नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं इनपुट एंड आउटपुट्स का। अगर आप कोई भी एक hometheater परचेस करने जा रहे हैं या soundbar परचेस करने जा रहे हैं तो उसमें आप चेक कीजिए उसमें कौन कौन सा इनपुट्स है एंड कौन कौन सा आउटपुट्स है और उसमें कौन कौन सा पोर्ट अवेलेबल है। तो उस हिसाब से आपका कनेक्टिविटी में आपको काफ़ी इजी हो जाता है। जैसे कि आप अगर कोई भी सिस्टम लेने जा रहे हैं तो उसमें आप चेक कीजिए H D M I E A R C and H D M I A R C जो कि ऑडियो रिटर्न चैनल, ये दोनों से एक होना ज़रूरी है। एंड सेकंड उसमें ऑप्टिकल पोर्ट होना ज़रूरी है। एंड थर्ड जो है उसमें ब्लूटूथ होना ज़रूरी है। एंड लास्ट जो है वो एनालॉग पोर्ट है जो कि ऑक्सिलरी पोर्ट, वो भी होना ज़रूरी है। तो उसी हिसाब से कभी कभार आप वायरलेस कनेक्टिविटी भी कर सकते हैं, एच डी क्वालिटी का भी कनेक्टिविटी कर सकते हैं। अगर आपको पास कोई एक डिवाइस है जो कि एनालॉग है उसको भी आप ऑक्सिलरी पोर्ट में भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये वेरियस टाइप का कनेक्टिविटी रहने से आपको कनेक्शन में काफ़ी ईजी हो जाता है। एंड लास्ट बात करते हैं ऑडियो टेक्नोलॉजी। जैसे कि आज के डेट में काफ़ी अच्छा ऑडियो टेक्नोलॉजी आ गया है, तो जैसे Dolby Digital हुआ, Dolby Digital प्लस या Dolby Atmos या डॉल्बी सिनेमा, तो ये सब टेक्नोलॉजी रहने से आपका ऑडियो एक्सपीरियंस काफ़ी एनहांस हो जाता है। जैसे कि अगर आप एक थिएटर में जाते हैं जिस थिएटर में डॉल्बी साउंड है तो एक मूवी आप देखते हैं तो उसका ऑडियो एक्सपीरियंस आपको काफ़ी अच्छा लगता है। बट सेम मूवी अगर आप बिना डॉल्बी वाला कोई भी थिएटर में देखते हैं तो वहाँ पे उसका ऑडियो सिस्टम आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो ये जो sound टेक्नोलॉजी है ये आपका म्यूजिक सिस्टम में रहने से आपका जो सराउंडिंग sound है वो काफ़ी इंप्रूव हो जाता है। मीन्स जैसे एक बारीक बारीक sound भी आपको अच्छा तरीके से सुनाई देता है, उसके साथ साथ उसका जो sound का डेप्थ है वो भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। जैसे कि आज के डेट में काफ़ी सारे मूवी जो आप देखते हैं उसमें 5.1 या 7.1 सराउंडिंग sound के साथ मिलता है, उसके साथ साथ मूवी में भी डॉल्बी टेक्नोलॉजी यूज होता है। तो उस हिसाब से अगर कोई मूवी आप आपका ऑडियो सिस्टम में सुनते हैं तो सेम आपको म्यूजिक क्वालिटी मिल जाता है। तो इसीलिए कोई भी अगर आपको ऑडियो सिस्टम लेना है तो वहाँ पे आप चेक कीजिए उसमें कौन सा ऑडियो टेक्नोलॉजी दिया गया है, तो उस हिसाब से आपका sound का क्वालिटी काफ़ी एनहांस हो जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको काफ़ी सारे पॉइंट बता दिया, तो ये पॉइंट को देख के आप एक अच्छा soundbar हुआ या hometheater परचेस कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide। आपका दिन शुभ हो।